Let's read Bleak House. Bleak House is a novel by Charles Dickens. और विक्टोरियन एज में ये नॉवल पब्लिश हुआ था, विक्टोरियन ईरा में ये नॉवल पब्लिश हुआ था। विक्टोरियन एरा में एक पॉपुलर ट्रेंड था कि नॉवेल्स को इंस्टॉलमेंट्स में पब्लिश कराया जाता था या फिर हम कहेंगे कि सीरियली पब्लिश कराया जाता था। तो charlesdickens ने भी अपने बहुत सारे नॉवेल्स को सीरियली या इंस्टॉलमेंट फॉर्म में ही पब्लिश कराया था और ये नॉवल bleak house उनमें से एक है। इस नॉवल को अट्ठारह सौ बावन से अट्ठारह सौ तिरपन के बीच में बीस एपिसोड्स के फॉर्म में इंस्टॉलमेंट्स में यानी कि सीरियल के फॉर्म में पब्लिश कराया गया। इस नॉवल के अंदर बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं और कुछ या कई हम कह सकते हैं सब प्लॉट भी हैं। अब मेन प्लॉट और सब प्लॉट क्या होता है? मेन प्लॉट होता है कहानी के मुख्य कैरेक्टर्स से रिलेटेड जो कहानी है, नॉवल के अंदर एक जो, अ, मुख्य कहानी है जिसके जो कैरेक्टर्स हैं वो मेन कैरेक्टर्स हैं, उसे हम मेन प्लॉट कहते हैं। और इस मेन प्लॉट के साथ-साथ कुछ दूसरे कैरेक्टर्स होते हैं जिनकी एक कहानी साथ-साथ में चलती रहती है और वो कहानी कहीं ना कहीं मेन प्लॉट से लिंक होती है, मुख्य कहानी से लिंक होती है, उसे हम सब प्लॉट कहते हैं। तो इस नॉवल के अंदर कई सब प्लॉट्स हैं और इन सब प्लॉट्स का जो वर्णन है वो पार्टली एक ऑमनिसाइंट नैरेटर के द्वारा किया गया है और इनका कुछ भाग एस्थर समरसन जो कि नॉवल की हीरोइन है के द्वारा वर्णित किया गया है। एस्थर समरसन ने अपनी कहानी को वर्णित करने के लिए नॉवल में पास्ट टेंस का प्रयोग किया है और charlesdickens के बहुत सारे दूसरे नॉवेल्स में भी करेक्टर्स ने अपनी कहानी को वर्णित करने के लिए पास्ट टेंस का ही प्रयोग किया है, जैसे कि डेविड कॉपरफील्ड में डेविड नाम के करेक्टर ने और ग्रेट एक्सपेक्टेशंस में पिप नाम के करेक्टर ने अपनी कहानी का वर्णन के लिए पास्ट टेंस का यूज़ किया है। The story of the novel is based on Bleak House. इस नॉवल की कहानी bleak house पर आधारित है। ब्लीक का मतलब होता है उजाड़ या निर्जन या फिर जिसका रखरखाव सही ढंग से नहीं किया गया है। तो नॉवल में bleak house पर डिपेंड है या bleak house पर बेस्ड है नॉवल की कहानी। And a long running legal case in the court of chancery. और एक तो bleak house का वर्णन यहाँ किया गया है और एक केस है जो कि नॉवल की मुख्य थीम रही है। उस केस को जेरेंडिस एंड जेरेंडिस के नाम से या जेरेंडिस वर्सेस जेरेंडिस के नाम से वर्णित किया गया है। ये जो केस है ये काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, कई पीढ़ियों से चल रहा है और ये कहाँ चल रहा है? कोर्ट ऑफ चांसरी में चल रहा है। इस नॉवल को जब हम रीड करते हैं तो, तो ये जो ये जो नॉवल है bleak house, इसके अंदर जिस केस की हम बात कर रहे हैं जेरेंडिस एंड जेरेंडिस केस, ये जेरेंडिस एंड जेरेंडिस केस एक इंटरमिनेबल लॉ केस है, यानी कि एक लंबा और लगभग ख़त्म ना होने वाला लॉ केस है जो कि कोर्ट ऑफ चांसरी में परस्यू कर रहा है। और इस केस को क्यों किया गया है? क्योंकि एक जो टेस्टेटर है, टेस्टेटर यानी कि वसीहत बनाने वाला, एक वसीहत बनाने वाले ने एक से ज़्यादा वसीहत बना दी और एक से ज़्यादा वसीहतों के कारण ये जो वसीहतें थी ये आपस में कन्फ्लिक्ट करने लगी और जो वसीहत थे उसके बहुत सारे बेनिफिशरीज बन जाते हैं, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति बन जाते हैं जिनसे उसको लाभ मिलने वाला, वो जिनसे कि जिनको कि केस से लाभ मिलने वाला है। तो ये जो बेनिफिशरीज़ हैं ये लाभ लेने के इच्छुक हैं और इसी वजह से कोर्ट के अंदर, कोर्ट ऑफ चांसरी में ये केस पेंडिंग है। अब जो राइटर है Charles Dickens, उन, उन्होंने क्लेम किया कि उनका जो नॉवल है ज, ज, जैसे इस केस को शो करता है वैसे ही केस के बहुत सारे उदाहरण रियल लाइफ में भी हैं। और ये जो केस है ये किस वजह से आता है? बहुत सारी कन्फ्लिक्टिंग विल्स के कारण आता है। इस नॉवल ने, जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं, नॉवल के अंदर एक केस चल रहा है वसीयत को लेकर और राइटर ने क्लेम किया था कि ऐसे बहुत सारे केसेस हैं कोर्ट के अंदर जो काफ़ी लंबे समय से यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं और जो केस हैं वो सॉल्व नहीं होते हैं। तो इस नॉवल ने जुडिशियल रिफॉर्म मूवमेंट को बढ़ाने में, आगे करने में काफ़ी सपोर्ट किया और जिसकी वजह से जब ये मूवमेंट था, ये जो आंदोलन था जुडिशियल रिफॉर्म का, जब ये समापन हुआ इसका, तो एक लीगल रिफॉर्म 1870s के दशकों में वहाँ पर लागू हुआ। Now it's time to read the story of the novel with the help of its characters. And the first character of the story is Sir Leicester Dedlock. Sir Leicester Dedlock अपनी वाइफ ओनोरिया के साथ अपनी एस्टेट चेसनी वॉल्ट पर रहते हैं। अब इस ओनोरिया को हम नॉवल में लेडी डेडलॉक के नाम से भी जानते हैं। इनका एक फैमिली सॉलिसिटर या फैमिली एडवोकेट है जिसका नाम है मिस्टर टल्किंगन। ये मिस्टर टल्किंगन एक दिन सर लेसिस्टर के लिए एक एफिडेविट रीड कर रहे होते हैं। जब ये एक एफिडेविट रीड कर रहे होते हैं तो उस पर एक हैंडराइटिंग को देखकर लेडी डेडलॉक बहुत घबरा जाती है। इस चीज़ को मिस्टर टल्किंगन नोटिस कर लेते हैं और वो जानना चाहते हैं कि लेडी डेडलॉक इस हैंडराइटिंग को देखकर क्यों घबरा गई, आखिरकार ये हैंडराइटिंग किसकी है। इसके लिए वो इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देते हैं और जब वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये हैंडराइटिंग नेमो नाम के एक व्यक्ति की है। अब नेमो नाम के इस व्यक्ति को ये ढूँढने की कोशिश करता है, बट वहाँ पर कोई भी इस नेमो नाम के व्यक्ति को नहीं जानता होता है। नेमो का जो वर्ड है वो लेटिन भाषा में नोबडी का को रिप्रेजेंट करता है। नेमो का मतलब लेटिन लैंग्वेज में क्या है? नोबडी है। अब ये जो नेमो है ये एक्चुअल में कैप्टन हाउडन है। इस ये जो कैप्टन हाउडन है ये ओनोरिया का, ओनोरिया की मैरिज से पहले उसका लवर रहा है। एक तरफ तो मिस्टर टल्किंगन ये इन्वेस्टिगेट कर लेते हैं कि जो हैंडराइटिंग थी वो नेमो की थी, लेकिन नेमो मर चुका था। दूसरी तरफ ओनोरिया अब इस नेमो से मिलना चाहती है, यानी कि कैप्टन हाउडन से मिलना चाहती है। अब जब इसे पता चलता ओनोरिया को, यानी कि लेडी डेडलॉक को, कि नेमो मर चुका है, तो वो जो के पास जाती है और जो को पे करती है आ, किस चीज़ के लिए कि मुझे नेमो की ग्रेव तक ले जाओ। अब ये जो कौन है? जो एक बहुत ही गरीब सा लड़का है जो कि होमलेस है और वो एक स्ट्रीट स्वीपर है, गली में स्वीपिंग करने का काम करता है। ये टॉम एलो ऑल एलोन नाम के एक प्लेस पर रहता है। जो टॉम ऑल एलोन नाम का ये प्लेस है ये सिटी का सबसे ज़्यादा पावर्टी स्ट्राइकन एरिया है, यानी कि सबसे ज़्यादा गरीबी वाला एरिया है। अब ये जो को पे करती है किस चीज़ के लिए? नेमो की ग्रेव तक ले जाने के लिए। दूसरी तरफ मिस्टर टल्किंगन ओनोरिया के ऊपर पूरी नज़र रखे हुए है। अब जब ये जो के पास जाती है ग्रेव तक ले जाने के लिए नेमो की, तो इसने अपना भेष बदल रखा है और किसका भेष बना रखा है? अपनी मेड मैडमोसेल का भेष बना रखा है। एक तरफ तो मिस्टर टल्किंगन ने खुद इसके ऊपर नज़र रखी हुई है, दूसरी तरफ ये इसको एनलिस्ट कर लेता है, इसकी मेड को पैसे देकर एनलिस्ट कर लेता है, नियुक्त कर लेता है उसकी जासूसी करने के लिए। और दूसरा ये इंस्पेक्टर बकेट नाम के एक करेक्टर को भी पैसे देता है कि वो जो को टाउन से बाहर कर दे। अब ये जो को टाउन से बाहर क्यों करना चाहता है? क्योंकि वो नहीं चाहता, कौन? मिस्टर टल्किंगन नहीं चाहता कि जो के बीच में। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट करेक्टर एस्थर समरसन की। एस्थर समरसन नॉवल की हीरोइन है और उसको मिस बारबरी के द्वारा पाला पोसा जा रहा है। मिस बारबरी उसकी गॉड मदर या बेनिफैक्टर हम कह सकते हैं। वास्तव में मिस बारबरी उसकी आंट है, क्योंकि एस्थर समरसन लेडी डेडलॉक की बेटी है और ना ही लेडी डेडलॉक को ये पता है कि एस्थर समरसन उसकी बेटी है और ना ही एस्थर समरसन को पता है कि लेडी डेडलॉक उसकी मदर है। इवन एस्थर समरसन को तो ये भी नहीं पता कि मिस बारबरी उसकी आंट है। और मिस बारबरी ऑफन उसको ये कहा करती थी कि तुम अपनी मदर के लिए बोझ हो और तुम्हारी मदर तुम्हारे लिए बोझ है। You are the disgrace to your mothers and she is to you. ये मिस बारबरी के द्वारा एस्थर समरसन को कहा जाता था। एस्थर समरसन का जो बिहेवियर था या नेचर था वो बड़ा ही शाई और दबा हुआ हो जाता है, शायद इसी वजह से, मिस बारबरी के हार्श बिहेवियर की वजह से। मिस बारबरी की डेथ के बाद जॉन जारिंडिस जो है वो एस्थर समरसन के गार्डियन बन जाते हैं। एस्थर समरसन के अलावा रिचर्ड कार्टसन और एडा क्लेयर नाम के दो और जो हम कहेंगे कि वार्ड हैं वो जॉन जेरेंडिस की कस्टडी में है। मतलब जॉन जेरेंडिस के पास अब तीन जो करेक्टर्स हैं, एस्थर समरसन, रिचर्ड कार्स्टन और एडा क्लेयर, ये तीन क्या हैं, कस्टडी में हैं वार्ड के तौर पर। अब इनकी कस्टडी में ये तीनों पल रहे हैं और जो रिचर्ड कार्स्टन और एडा क्लेयर हैं वो डिस्टेंट कजन्स हैं। धीरे धीरे रिचर्ड कार्स्टन और एडा क्लेयर एक दूसरे से लव भी करने लग जाते हैं। जब इस पर जॉन जेरेंडिस को कोई ज़्यादा मतलब फ़र्क तो नहीं पड़ता, लेकिन वो रिचर्ड को कहता है कि उसे पहले अपना करियर सेट कर लेना चाहिए। इस पर रिचर्ड कार्स्टन कई सारे काम करना, कई सारे काम करता है, लेकिन सब में फेल हो जाता है। जैसे सबसे पहले वो मेडिसिन्स की लाइन में अपना कार्य करता है, then he works as he works in law, means कि पहले रिचर्ड कार्स्टन मेडिसिन लाइन में, फिर लॉ में अपना करियर बनाना बनाना चाहता है, मतलब कानून में, लॉ सिस्टम में अपना करियर बनाना चाहता है। उसके बाद वो आर्मी ऑफिसर, आर्मी ऑफिस में या मिलिट्री ऑफिस में कमीशन बाय करना चाहता है। इस तरह से वो कई तरह के करियर्स को फॉलो करता है, लेकिन किसी में भी सफल नहीं हो पाता। फिर उसके बाद वो एक्सपेक्ट करता है कि जो जेरेंडिस एंड जेरेंडिस केस है, जिसका कि वो एक बेनिफिशरी भी है, उसमें वो जल्दी ही सॉल्व हो जाएगा और उसे बहुत बेनिफिट उसमें मिल जाएगा। लेकिन जब जॉन जेरेंडिस को इस बारे में पता चलता है कि जो रिचर्ड है वो इस केस से बेनिफिट प्राप्त करने की उम्मीद में बैठा हुआ है, तो वो उससे उसे बहुत ही पोलाइटली एडवाइस करता है कि वो इस चीज़ के भरोसे ना बैठे और अपने करियर को परस्यू करे। और यहाँ तक कि जॉन जेरेंडिस इस केस को क्या कहते हैं, ये एक फैमिली कर्स की तरह से है। और वो इसे फैमिली कर्स क्यों कहते हैं, क्योंकि ये जो केस है ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता आ रहा है और किसी को भी इसका बेनिफिट नहीं मिलता, ना ही केस रिसॉल्व होता है। इसी वजह से इसको एक फैमिली कर्स इन्होंने कहा है। इसके बाद इसके बाद जो रिचर्डसन रिचर्ड कार्स्टन है वो सारे प्रयासों में अपने धन कमाने के विफल हो चुके हैं। इसीलिए वो कोशिश करता है कि जो जेरेंडिस एंड जेरेंडिस केस है वो जल्दी से कंक्लूज़न तक पहुँचे, जल्दी से सॉल्व हो जाए और एडा के फेवर में और उसके फेवर में जो आ, हम कहेंगे कि वर्डिक्ट है, फैसला है, वो चला जाए। इस प्रोसेस में रिचर्ड अपने सारे जो पैसे थे वो भी गवा बैठता है। वो और एडा सीक्रेटली मैरी कर, शादी कर लेते हैं और एडा प्रेग्नेंट हो जाती है। एस्थर को ये एस्थर लेडी डेडलॉक को चर्च में देखती है, जिसके बाद वो लेडी डेडलॉक के घर पर मिलते हैं, यानी कि चेसनी वर्ल्ड में मिलते हैं। वहाँ पर लेडी डेडलॉक को पता चलता है कि एस्थर उसकी ही बेटी है। और ये जो लेडी डेडलॉक थी, जैसा कि हम पहले डिस्क्राइब कर चुके हैं कि इनका एक लवर था मैरिज से पहले जिसका नाम था नेमो और कैप्टन होडन, और एस्थर इसी नेमो और कैप्टन होडन और लेडी डेडलॉक की बेटी थी।
लेडी डेडलॉक ने एस्थर समरसन को के बारे में सोचा था कि वो मर चुकी थी बचपन में ही, लेकिन अब बड़ी होने के बाद वो अपनी बेटी से दोबारा से मिलती है। थोड़े टाइम बाद एस्थर एस्थर बीमार हो जाती है। जैसा कि लेडी डेडलॉक को पता चल चुका था कि एस्थर उसकी ही बेटी है, लेकिन वो वेट करती है एस्थर के ठीक होने की। वो सोचती है कि वो एस्थर को ठीक होने के बाद ही बताएगी कि वो उसकी बेटी है। और जो एस्थर है उसको शायद स्मॉल पॉक्स होता है, जिसकी वजह से उसकी बॉडी पर बहुत सारे निशान बन जाते हैं और वो कम्प्लीटली डिसफिगर सी लगने लगती है। जैसे वो रिकवर कर जाती है तो उसकी मदर उसे उसके और अपने उसके और एस्थर के कनेक्शन के बारे में, रिलेशन के बारे में बताती है। दोनों बहुत खुश होती हैं रीयूनाइट होकर और लेडी डेडलॉक एस्थर को कहती है कि वो अब ये कनेक्शन दोबारा से किसी से भी ना बताए। एस्थर और वुडकॉट जैसा कि एक दूसरे से लव करते हैं, एस्थर और मिस्टर वुडकॉट एक दूसरे से लव करते हैं और एस्थर के डिसफिगरमेंट के बावजूद भी जो वुडकॉट है वो उससे शादी करना चाहता है, लेकिन एस्थर ने पहले से ही अपने गार्डियन जॉन जेरेंडिस से मैरिज के लिए एग्री कर दिया था। मैडमोइसेल हॉर्टेंस जो कि होनोरिया की मेड है और मिस्टर टल्किंगर्न जो कि एडवोकेट है, ठीक है, इन दोनों ने अब लेडी डेडलॉक के पास्ट के बारे में पता लगा लिया था। और जैसे ही लेडी डेडलॉक का सामना इससे होता है, इस सोलिस्टर से, मिस्टर टल टल्किंगर्न से होता है, उसे पता चलता है कि इसको सब कुछ पता चल गया है, तो लेडी डेडलॉक घर छोड़कर चली जाती है और अपने हस्बैंड सर लेसिस्टर के लिए एक माफ़ीनामा या एक एप्लोजिस छोड़ जाती है। मिस्टर टल्किंगर्न को उसके बाद शॉट कर दिया जाता है, मार दिया जाता है और उस उसका जो संदेह होता है वो लेडी डेडलॉक पर जाता है। सर लेसिस्टर को जब पता चलता है कि उसके लॉयर की डेथ हो चुकी है और वाइफ उसके घर से जा चुकी है और किस तरह से उसका एक व्यक्ति नैमो नाम के एक व्यक्ति से अफेयर था, तो जब उसे ये सारी चीज़ें पता चलती है तो उसे बहुत ही गहरा स्ट्रोक लगता है, धक्का लगता है, लेकिन फिर भी वो अपनी वाइफ को माफ़ कर देता है और चाहता है कि वो वापस आ जाए। सर लेसेस्टर डेडलॉक उसी इंस्पेक्टर बकेट को अपनी वाइफ को ढूँढने के लिए कहते हैं जिसने कि सोलिस्टर मिस्टर टल्किंगहर्न की हेल्प की थी। अब ये जो इंस्पेक्टर बकेट है ये पहले तो सोचता है कि ओनोरिया यानी कि लेडी डेडलॉक ने ही सोलिस्टर को मारा है, लेकिन बाद में उसका ये जो सस्पिशन है ये क्लियर हो जाता है और वो एस्थर समरसन को कहता है कि वो अपनी मदर को ढूँढने में हेल्प करे। तो इस तरह से वो उसकी मदर को, एस्थर की मदर को और सर लेसिस्टर डेडलॉक की वाइफ को ढूँढने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ जो ओनोरिया है उसे नहीं पता होता कि उसके हस्बैंड सर लेसिस्टर डेडलॉक उसको माफ़ कर चुके हैं, तो वो इसी तरह से कोल्ड में, ठंड में, ठंडे वेदर में बाहर भटकती रहती है और अपने फॉर्मर लवर कैप्टन हॉर्डन की जो ग्रेव थी, सिमेट्री थी, वहाँ पर उसकी मृत्यु हो जाती है। और एस जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसकी डेड बॉडी एस्थर को और इंस्पेक्टर बकेट को वहाँ पर मिल जाती है। अब जेरेंडिस एंड जेरेंडिस जो लीगल केस था उसके अंदर एक प्रोग्रेस होती है, एक नई विल, एक नई वसीयत मिल जाती है, जिसके मिलने से पुरानी जो सारी वसीयतें थी वो एक तरह से दबा दी जाती हैं, उनका कोई लॉजिक नहीं रह जाता। और इस नई वसीयत के अकॉर्डिंग रिचर्ड और एडा को उस एस्टेट का, संपत्ति का बहुत बड़ा हिस्सा मिल जाता है। और ये जो जॉन जेरेंडिस है जिसने कि एस्थर समरसन से मैरिज करने के लिए उसकी सहमति ली थी, ये इस मैरिज को या इंगेजमेंट को कैंसिल कर देता है। और एस्थर समरसन और मिस्टर वुडकॉट दोनों इंगेजमेंट कर लेते हैं। और अब ये दोनों और जॉन जेरेंडिस रिचर्ड कार्स्टन से मिलने के लिए कोर्ट ऑफ चांसरी जाते हैं। लेकिन जब वहाँ जाते हैं तो ये देखते हैं कि केस फाइनली ओवर हो चुका है। और ये ओवर इसलिए हो चुका है क्योंकि जो लिटिगेशन था, मुकदमा था, उसकी कॉस्ट इतनी ज़्यादा थी कि उसने पूरी की पूरी एस्टेट को कंज्यूम कर लिया था। मतलब संपत्ति का जितना कॉस्ट था वो सारा का सारा मुकदमे में लग चुका था और अब इस वजह से मुकदमा ओवर हो चुका था। रिचर्ड मूर्छित हो जाता है और मिस्टर वुडकोट उसको डायग्नोज करते हैं और पाते हैं कि वो ट्यूबरक्लोसिस की टीबी की लास्ट स्टेज पर था। रिचर्ड जॉन जेरेंडिस से माफ़ी माँगता है और मर जाता है। ये जॉन एडा को फिर से अपनी कस्टडी में ले लेता है और एडा का एक चाइल्ड है, एक बेटा है, उसको, उसका वो नाम रिचर्ड रखती है। दूसरी तरफ एस्थर और वुडकॉट मैरिज कर लेते हैं और यॉर्कशायर में रहते हैं और बाद में इस कपल की दो बेटियाँ होती हैं। तो ये था मेन प्लॉट कहानी का। इसके अलावा जैसा कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, कहानी में बहुत सारे सब प्लॉट्स और बहुत सारे माइनर कैरेक्टर्स भी हैं। इनमें से एक सब प्लॉट है कैडी जेलीबी और प्रिंस टर्वीड्रॉप का। दूसरी, दूसरा जो सब प्लॉट है वो है George Rouncewell's rediscovery of his family and his reunion with mother and brother का। इस नॉवल को जी के चेस्टरटन और जॉर्ज किसिंग ने बेस्ट नॉवल बताया है Charles Dickens के, और वहीं हेरोल्ड ब्लूम ने भी bleak house को डिकन के ग्रेटेस्ट नॉवेल्स में से एक माना है।